Hello Friends, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल sahosoft solutions पर। और आप देख रहे हैं
सॉल्यूशन पर और आप देखना शुरू कर चुके हैं हमारा Angular 13 का फुल ट्यूटोरियल सीरीज। इस सीरीज के पिछले वीडियो में हमने फॉर्म एरे के बारे में देखा कि फॉर्म एरे का क्या कंसेप्ट है, उसको कैसे यूज करते हैं और क्या बेनिफिट है, राइट। तो दोस्तों आज आपके जो वीडियो लेकर आए हैं उसमें हम ये देखेंगे कि नेस्टेड फॉर्म एरे क्या होता है, मीन्स कि नेस्टेड फॉर्म एरे क्यों यूज करते हैं, क्या कंसेप्ट है, इन सारे चीज़ों को हम विद प्रैक्टिकल इस वीडियो ट्यूटोरियल में देखेंगे। तो दोस्तों इससे पहले कि मैं इस वीडियो ट्यूटोरियल को स्टार्ट करूं, मैं आपसे रिक्वेस्ट
रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली आप इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल की आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिएगा ताकि मैं जैसे ही कोई नया वीडियो डालूं तुरंत आपको नोटिफिकेशन मिले और आप हमेशा अपडेटेड रहें।
तो नेस्टेड एरे तब हमारे सीन में आता है जब हमारे पास कंट्रोल्स का ग्रुप हो, हमारे फॉर्म पर बहुत सारे कंट्रोल्स का ग्रुप हो और हमें ये भी नहीं पता है कि उस ग्रुप में कितने कंट्रोल हो, राइट। तो ऐसे सिचुएशन में हम क्या करते हैं कि नेस्टेड फॉर्म एरे यूज करते हैं, राइट। नेस्टेड फॉर्म एरे को हम क्या करते हैं, उसको एक्सेस करने के लिए हम गेट मेथड का यूज करते हैं जो कि पेरेंट फॉर्म ग्रुप के बेस पर, राइट। जैसे एग्जांपल में आप देख सकते हैं हम लिख रखा है हमने कि दिस डॉट फॉर्म, ये फॉर्म जो है पेरेंट फॉर्म ग्रुप है, डॉट गेट, और उसके बाद उसमें हम कंट्रोल का नेम देंगे, उसका उसको हम गेट कर सकते हैं, राइट। दोस्तों एक चीज़ आपको ये भी बताते चलो कि इसमें हम वैल्यू को इनिशियलाइज करते हैं चाइल्ड कंट्रोल को इजीली सेट मेथड के थ्रू, और इसमें हम डायनेमिकली किसी कंट्रोल को भी ऐड कर सकते हैं। इन सारे चीज़ों को मैं प्रैक्टिकल करने लगूंगा तो दिखाऊंगा, राइट। दोस्तों एक चीज़ और किया, इसमें फॉर्म एरे में जैसे हमने देखा था कि वैल्यू चेंजेज, स्टेटस चेंजेज को हम यूज करते थे, सेम चीज़ इसमें भी हम नेस्टेड फॉर्म एरे में भी इजीली यूज कर सकते हैं, राइट। तो ये बहुत अच्छा कंसेप्ट है, जब हमें डायनेमिकली कोई कंट्रोल ऐड करना हो तो इसको हम इजीली ऐड कर लेते हैं, जिसे पुश मेथड के थ्रू आप यहाँ पर देख सकते हैं this dot form dot get city dot push and new form control. नया फॉर्म भी, नए कंट्रोल भी हम अपने फॉर्म पर ऐड कर सकते हैं डायनेमिकली। इन सारी चीज़ों को हम प्रैक्टिकल करके देखेंगे इस वीडियो ट्यूटोरियल में कि किस तरीके से हम नेस्टेड फॉर्म एरे को यूज करते हैं और किस तरीके से value changes, status changes, get, set, इन सारे चीज़ों को हम नेस्टेड फॉर्म एरे के साथ भी यूज कर सकते हैं। इस वीडियो को देखने के बाद आपका कंसेप्ट और अच्छे से क्लियर हो जाएगा और आप अच्छे से वर्क कर पाएंगे फॉर्म पर, राइट। तो दोस्तों चलिए चलते हैं प्रोजेक्ट की तरफ और इसका प्रैक्टिकल करके देखते हैं किस तरीके से यूज करते हैं नेस्टेड फॉर्म एरे को। जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमने क्या किया कि एक फॉर्म लिया हमने और उसका जो फॉर्म ग्रुप है उसको हमने असाइन कर दिया फॉर्म से। आप यहाँ पर कुछ भी ले सकते हैं, अपने मैनुअली कुछ भी नेम ले सकते हैं। हम सिंपली इसका वेरिएबल नेम है इस फॉर्म ग्रुप का, उसको हमने लिया और एक हमने इवेंट बनाया, राइट। उस पर हमने क्या किया, ऑन सबमिट मेथड बनाया, उसको कॉल कर दिया। ये दोस्तों हम टी एस फाइव पर इसको डिफाइन करेंगे, मैं आगे दिखाऊंगा। उसके बाद हमने क्या किया दोस्तों कि एक हमने डिव लिया, उसका हमने फॉर्म एरे नेम दे दिया क्या, कॉन्टैक्ट नंबर्स, राइट। मीन्स कि हम कॉन्टैक्ट नंबर को हम आगे टेक्स्ट बॉक्स बनाएंगे और उसमें हम आगे गेट करेंगे, राइट। तो हमने फॉर्म एरे नेम ले लिया, उसके बाद हमने एक डिव लिया दोस्तों, उसमें हमने एनजी फॉर लगाया और उसमें हम क्या कर रहे हैं दोस्तों कि कॉन्टैक्ट है उसके किसका है, फॉर्म का, उसके कंट्रोल कौन सा है, कॉन्टैक्ट नंबर्स, ये फॉर्म एरे नेम, और उसके कंट्रोल्स को हम गेट करेंगे, उसका लूप चलाएंगे। उसके बाद किसका इंडेक्स हमने आई से लेकर चला दिया। उसके बाद हम क्या करेंगे, इनपुट टाइप का हमने जो टेक्स्ट बॉक्स लिया है दोस्तों, वो फॉर्म कंट्रोल नेम में हमने आई डाल दिया, मीन्स कि वो आई इंडेक्स से चलेगा और उसका प्लेस होल्डर नेम हमने क्या डाल दिया, कॉन्टैक्ट नंबर, मीन्स कि उसमें जो हमारा वाटर मार्क आएगा कॉन्टैक्ट नंबर लिखा हुआ आएगा, राइट। तो मीन्स कि ये जितना बार लूप चलेगा, जितना बार हम ऐड क्लिक करेंगे तो उतना बार लूप चलाएगा, उतना बार हमारा एक इनपुट टाइप का टेक्स्ट बॉक्स क्रिएट कर देगा, ऐड करता जाएगा, राइट। उसके बाद हमने एक बटन लिया है सबमिट का, और ये जैसे ही सबमिट पर क्लिक करेंगे तो ये इस इवेंट को कॉल करेगा, ऑन एनजी सबमिट को, और ये फंक्शन को ये कॉल कर लेगा, राइट। उसके बाद हमने एक बटन लिया है, उसमें हमने क्या किया है कि ऐड न्यू कॉन्टैक्ट नंबर ले लिया है, जिसको कि हम ऐड कॉन्टैक्ट नंबर को हम कॉल करेंगे, इसको हम डिफाइन करेंगे टीएस फाइल में। और ये हमने सेट करने के लिए ले रखा है कि हम अगर हमारा, जैसे कि हमने पिछले वीडियो में बता रखा है कि हम उसको रीसेट कर सकते हैं वैल्यू को, तो भी हम करके इसमें दिखाएंगे, राइट। तो चलिए देखते हैं टीएस फाइल में हमने क्या कर रखा है, उसके बाद हम रन करके देखेंगे दोस्तों। यहाँ पर हमने सबसे पहले तो आपको यहाँ पर फॉर्म एरे लेना होगा और फॉर्म कंट्रोल को आपको एंगुलर जो फॉर्म है लाइब्रेरी उससे आपको इंपोर्ट करना होगा, विदाउट इसके आप नहीं कर सकते हैं, राइट। क्योंकि फॉर्म कंट्रोल देखिए इसका लिंक यहाँ तक बन रहा है, इसी को हमने यूज कर रखा है, राइट। तो उसके बाद दोस्तों हम क्या करेंगे कि जो फॉर्म ग्रुप है उसका हमने फॉर्म ग्रुप टाइप का एक फॉर्म ग्रुप बनाया, और फिर उसके बाद क्या किया दोस्तों कि ऑन इनिट पर हमने क्या किया, दिस डॉट फॉर्म, ये फॉर्म जो हमने ले रखा है उसको न्यू फॉर्म ग्रुप कर दिया। मैंने फॉर्म ग्रुप जो है हमारा उसके टाइप का इस फॉर्म को बना दिया, अब इसको हम यूज करेंगे। और एक कॉन्टैक्ट नंबर को हमने फॉर्म एरे बनाया, राइट। अब हम क्या कर रहे हैं दोस्तों कि हम न्यू कंट्रोल ऐड करते जा रहे हैं। आप देख सकते हैं कि न्यू फॉर्म कंट्रोल हमने यहीं पे इंसलाइज कर दिया, जैसे कि हमने अभी पीछे बताया कि आप जैसे ही कंट्रोल ऐड करेंगे तो वहां भी हम इंसलाइज कर सकते हैं, राइट। हमने यहाँ पे डायरेक्टली इंसलाइज कर दिया, एक और कंट्रोल बनाया, इंसलाइज कर दिया। मीन्स कि इसका जैसे क्या होगा दोस्तों कि जैसे ही प्रोजेक्ट को मैं रन कराऊंगा तो आप देखेंगे कि दो कंट्रोल अपने आप ऐड किए हुए आएंगे और उसमें दोनों नंबर असाइन किया हुआ रहेगा, राइट। तो, तो उसके बाद हमने दोस्तों क्या किया कि ये जो ऐड कॉन्टैक्ट नंबर लिए रखा है, जहाँ पर हमने आप यहाँ पर देख सकते हैं इसको हमने लिया है, इसको हमने यहाँ पर डिफाइन किया है। अब इसमें हम क्या कर रहे हैं दोस्तों कि this dot form dot get, जैसा कि बताया कि हमने ऐड करना होता है तो पुश मेथड का यूज करते हैं। यहाँ पर हम पुश कर रहे हैं कि इसमें फॉर्म एरे में जो यहाँ पर फॉर्म एरे नेम हमने ले रखा है, राइट, इसमें हम एक पुश कर रहे हैं किसको, न्यू फॉर्म कंट्रोल को, मीन्स कि एक ब्लैंक कंट्रोल को हम पुश कर रहे हैं, मीन्स कि एक नया ऐड कर रहे हैं, राइट। तो जितना बार हम क्लिक करेंगे उतना बार एक नया कंट्रोल ऐड करता जाएगा। उसके बाद हमने क्या किया दोस्तों कि ऑन सबमिट बनाया जो कि हमारा यहाँ पर इसको कॉल करेगा, राइट। उसको हमने उसमें हमने क्या लिखते हैं, console dot log N G form dot get contact numbers dot value, means कि हम अपने कंसोल में हम इसके वैल्यू को प्रिंट करा रहे हैं, राइट करा रहे हैं। आप वहाँ पे देख सकते हैं, मैं दिखाऊंगा आपको। फिर फॉर्म, पूरे फॉर्म के वैल्यू को हमने गेट कर लिया, वो ये भी वहाँ दिख जाएगा। और यहाँ पर हमने दोस्तों रीसेट कर रहे हैं, सेट पर सेट जो, जो रीसेट कर रहे हैं दोस्तों इसके वैल्यू को, तो हम क्या कर रहे हैं कि कॉन्टैक्ट नंबर्स के पैच वैल्यू, आपने आपको पहले मैंने बता रखा है कि सेट वैल्यू और पैच वैल्यू, अगर आपने नहीं देखा है तो पिछले वीडियो हमारा देख सकते हैं आप, प्रीवियस वीडियोज को, उसमें हमने दिखा रखा है कि पैच वैल्यू क्यों यूज करते हैं और सेट वैल्यू क्यों यूज करते हैं। पैच वैल्यू दोस्तों इसलिए यूज करते हैं कि अगर हमारे किसी कंट्रोल के वैल्यू को अगर मिस भी करना हो, ओमिट करना हो, अगर, अगर नहीं डालना है उसमें वैल्यू, तो ब्लैंक छोड़ सकते हैं। अगर सेट वैल्यू देंगे तो जितने कंट्रोल होगा दोस्तों सब में हमें वैल्यू को असाइन करना होगा, फिल करना होगा, इसलिए हमने पैच वैल्यू रख रखा है ताकि कुछ कंट्रोल में हम डेटा डाल सकें, राइट। तो दोस्तों इसको सिंपली हम सेव करेंगे और हम देखेंगे ब्राउजर में कि इसका क्या इफेक्ट आता है। तो दोस्तों आप देख रहे हैं कि यहाँ पर डायरेक्टली आ गया है दो कंट्रोल नेम, राइट, और सबमिट के button, add new contact number का सेट का नंबर सब कुछ आ गया है। तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं दिखाऊंगा आपको सबमिट करके दिखाता हूँ। सबमिट पर जैसे ही क्लिक करूंगा तो हमने इसके वैल्यू को क्या किया, हमने राइट करा रखा है। सबमिट पर क्लिक किया हमने और राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट में देख सकते हैं, यहाँ पर कंसोल में जाकर यहाँ पर देख लीजिए कि फॉर्म में दो आ गया एरे के अंदर, और एक जीरो इंडेक्स पर ये नंबर दिखा रहा है और वन इंडेक्स पर ये नंबर दिखा रहा है, राइट। और उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं पूरा एरे का भी दिखा दिया कि किसमें क्या वैल्यू आ रहा है। उसके बाद ऑब्जेक्ट के अंदर भी जाके देख सकते हैं, कॉन्टैक्ट नंबर्स के अंदर पूरे फॉर्म का जो हमने वैल्यू प्रिंट कराया है वो डेटा आ गया। यहाँ पर दो कॉन्टैक्ट दो हैं, ये नंबर आ गया, राइट, पूरा एरे शो कर दिया यहाँ पर। अब देखते हैं अगला चीज कि हम जो हमने ऐड न्यू कॉन्टैक्ट नंबर पर जो हमने कोड लिख रखा है वो काम कर रहा है कि नहीं। इस पर क्लिक करेंगे, देखिए एक नया नया टेक्स्ट बॉक्स ऐड, जितना बार आप क्लिक करेंगे उतना क्रिएट करता जाएगा, राइट। मीन्स कि आप नया कंट्रोल ऐड करते जा रहे हैं। और हमने इस पे क्या कर रखा है कि पैच वैल्यू ले रखा है कि अगर कि हमने इसको वैल्यू को रीसेट करना है, जैसे हमने किया देखिए वैल्यू चेंज हो गया। अगर हम वहाँ पर सेट वैल्यू लिए होते तो हम सारे वैल्यू में हमें सारे जितने कंट्रोल है उसमें सारे कंट्रोल में हमें वैल्यू फिल करना मैंडेटरी हो जाता है, इसलिए हमने क्या किया कि पैच वैल्यू ले लिया, राइट। तो दोस्तों इसका मतलब कि आप यहाँ पर अगर आप चाहते हैं कि पहले से ही तीन कंट्रोल ऐड होके आए तो आप यहाँ पर वैल्यू डाल सकते हैं और इसको आप जो मर्जी अपना नंबर डाल सकते हैं, राइट। अब इसको अगर सेव करेंगे ये एक्टिवेट कर दिया। आप देखेंगे कि तीन कंट्रोल पहले से ऐड हुआ आ गया, राइट। अब यहाँ पर जितना करेंगे उतना ऐड होकर आएगा, राइट। तो आई थिंक दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि हम नेस्टेड फॉर्म एरे क्यों यूज करते हैं और उसको कैसे यूज करते हैं। फिर भी aapke mind me koi कंफ्यूजन हो दोस्तों तो हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर।
अगर आप बिल्कुल ही कॉर्पोरेट लेवल का नॉलेज रखना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आप बहुत ही बड़े कॉर्पोरेट में काम करें बिल्कुल ही प्रॉपर तरीके से प्रोफेशनल की तरह और अच्छे से इंटरव्यू क्रैक कर सकें, अपने सैलरी को हाई दे सकें एक अच्छा सा, तो आप हमारा online class ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें हम आपको प्रोवाइड करते हैं बिल्कुल ही कॉर्पोरेट लेवल का ट्रेनिंग, जिसमें कि पूरा एंगुलर कवर कराया जाता है, एंगुलर 2 से लेकर 10 तक के सारे कंसेप्ट, पूरा का पूरा टाइप स्क्रिप्ट, क्योंकि आपको टाइप स्क्रिप्ट में कोडिंग करना होता है, पूरा R X J S library हम कवर कराते हैं अपने online class में, जो कि बहुत लोग नहीं पढ़ाते हैं, आप कहीं क्लास करने जाते हैं तो वो पूरा आपको कवर कराया जाएगा, क्योंकि R X J S library जो है एंगुलर का हार्ट माना जाता है। ये सारी चीज़ें जो चीज़ मैं बोल रहा हूँ आपको यूट्यूब पर आपको कॉर्पोरेट लेवल का नहीं मिलेगा, कोई नहीं डालता है, ये सारे पेड होते हैं और क्लास में बहुत ही कॉर्पोरेट लेवल का पढ़ाया जाता है। हमारा क्लास जो है इसी चीज़ के लिए फेमस है कि हम कॉर्पोरेट लेवल का ट्रेनिंग देते हैं। इसके अलावा हम आपको सिखाएंगे एंगुलर मटेरियल और बूटस्ट्रैप भी कैसे यूज करते हैं एंगुलर में, ये सब कुछ आपको सिखाया जाता है। एपीआई इंटीग्रेशन सिखाया जाता है, एपीआई बनाना सिखाया जाता है, मतलब कि बैकएंड वाला पार्ट भी हम सिखाते हैं अपने क्लासेज में। उसके बाद प्रोजेक्ट ट्रेनिंग दिया जाता है। प्रोजेक्ट ट्रेनिंग में आपको ई कॉमर्स का एप्लीकेशन डेवलप करना सिखाया जाएगा, जो कि बहुत ही कॉर्पोरेट लेवल का होगा, बहुत ही ब्रॉड लेवल का होगा, जैसे कि आप फ्लिपकार्ट अमेजोन यूज करते हैं, उस लेवल का एप्लीकेशन डेवलप करना आपको सिखाया जाएगा। तो आप हमारा online class ज्वाइन करके अपने सैलरी को एक अच्छा सा हाइक दे सकते हैं, इंटरव्यू क्रैक कर सकते हैं। देखिए, अगर आप कहीं से पढ़ते हैं, दो तरीके होती है कि अगर आप मान लीजिए कि आप किसी इंस्टीट्यूट में पढ़ने जाते हैं तो इंस्टीट्यूट में आपको कौन पढ़ाता है, एक तरीके से वो टीचर होगा, फैकल्टी होगा। और सच्चाई ये है कि टीचर या फैकल्टी कौन बनता है, जो सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में जॉब नहीं ले पाता है, जो खुद ही जॉब नहीं ले पाया तो आपको क्या ट्रेनिंग देगा, वो आपको केवल बुक वाला नॉलेज देकर आपको भेज देगा। लेकिन आप वही पढ़ के आप जब जाते हैं कंपनी में काम करने तो आप वहाँ पर काम नहीं कर पाते हैं, फिर आपको भागकर अच्छे से स्टडी करना पड़ता है, या फिर तो आपको आप काम नहीं कर पाएंगे, बोरियत फील करेंगे, या फिर आपको निकाल दिया जाएगा। और हमारा क्लास किस लिए फेमस है, क्योंकि हमारे यहाँ कोई टीचर नहीं है, हमारा जो टीम है, जो हम लोग हैं, किसी न किसी बड़े एमएनसी में काम करते हैं, तो हम लोग वही चीज़ अपने ट्रेनिंग में प्रोवाइड करते हैं जो डायरेक्टली कॉर्पोरेट में किया जाता है, काम किया जाता है, रियल चीज़ें हम आपको बताते हैं। इसलिए हमारा क्लास फेमस है। जो हमारे यहाँ से ट्रेनिंग ले लेता है उसको कहीं भी इंटरव्यू क्रैक करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आता है, क्योंकि हम वही चीज़ बताते हैं जो डायरेक्ट इंटरव्यू में पूछा जाता है। सामने वाले को लगता है कि आपके पास प्रॉपर नॉलेज है, एक दो साल से आपने काम किया है, उस लेवल का नॉलेज हम अपने क्लास में ज्वाइन क्लास में हम पढ़ाते हैं। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो हमारे वेबसाइट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप उस पर क्लिक करके अभी विजिट कीजिए हमारे वेबसाइट sahosoft dot com पर और अपना बैच चूज कीजिए, चेकआउट कीजिए।
और क्लास ज्वाइन कर लीजिए। कल से ही अपना क्लास आप ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप इंक्वायरी करना चाहते हैं तो हमारे ऑफिशियल मोबाइल नंबर्स भी अवेलेबल है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या इस वीडियो के स्क्रीन पर भी आपको नीचे में दिख रहा होगा हमारा मोबाइल नंबर। आप तुरंत कॉल कीजिए, इंक्वायरी कीजिए और क्लास ज्वाइन कीजिए।